Hello friend, horticulture king Kolkata channel में आपको स्वागत। आपके सामने जो प्लांट है आप देख सकते हो mandevilla. आज आपको इसका कलर दिखाएंगे। Mandevilla का जितना कलर है आप देखिए हमारे साथ, और इसके प्राइस भी आपको बताएंगे। और आप अगर इसे रिपोर्ट करना चाहते हैं या पॉटिंग करना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए एक्चुअली वो भी बताएंगे। और आप बताइए कौन सा फ्लावर के कलर आपको अच्छा लगता है, ज़रूर कमेंट में। अगर आपको अच्छा लगे mandevilla का कुछ कोई कलर तो आप नीचे कमेंट में लिखिए। और आपको अगर ये प्लांट चाहिए तो आप ज़रूर Whatsapp कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा Whatsapp नंबर दिया हुआ होगा, आप देख लेना और आप मंगवा सकते हो। तो फ्रेंड कलर देखिए पहले, और इसका जो कलर है हम आपको दिखा रहा है। इस टाइम में इसका प्रोडक्शन होता है और हम लोग इसका प्रोडक्शन कर रहे हैं अभी। आप देखिए मेरे पास चार पांच तो कलर है, कौन सा कलर आपको अच्छा लगे। ये वाला है पिंक, ये डार्क पिंक है, पिंक थोड़ा गहरा कलर है इसका। ये जो प्लांट है इसका बाट भी आया हुआ है प्लांट में। इसके बगल में देखिए, ये मेरे फेवरेट है फ्रेंड। वाइट शायद अच्छा नहीं लगता है किसी को किसी को, पर मुझे मेरा फेवरेट है क्योंकि आप इसका नज़ारा एक बार देख लीजिए। ये प्लांट आप बढ़ाओगे, बनाओगे, बना सकते हो इस प्लांट को अपनी तरह से, तो कैसा हो सकता है। लोग एक बार आप लोग देख लीजिए फ्रेंड ये वीडियो। मुझे तो लगता है मेरा रेड और पिंक से यही कलर अच्छा लगता है, वाइट। ये ग्रीन के ऊपर जो कॉम्बिनेशन होता है ना फ्रेंड, ये इसका कंपटीशन नहीं हो सकता। मुझे लगता है कि ये ग्रीन का ऊपर वाइट फ्लावर, इतना फ्लावर आता है इस प्लांट में कि देखने का लायक होगा। और जो देखेगा इस प्लांट को फ्रेंड वाव बोलेगा, एक बार बोलेगा, अगर ऐसा आप बना सकते हो तो। फ्रेंड ये जो प्लांट आप देख रहे हो ये है पिंक कलर का। इसमें कुछ दिन पहले फ्लावर था, देखिए ये वाला जब फ्लावर था इसका वीडियो मैंने एक लिया था, ये वाला है। ये लाइट पिंक है, इसका कलर लाइट होगा पिंक का, ये पूरा लाइट पिंक होगा फ्रेंड। ये सबके चाहते होता है ये वाला। और ये है रेड कलर, देखिए रेड mandevilla जो हर कोई मांगता है, ज़्यादा सेलिंग है, पर इसका ये सबसे क्रिटिकल प्लांट है फ्रेंड। इसको बचाना बहुत मुश्किल हो जाता है सबके लिए। सब बोलते हैं मुझे ए, ये प्लांट नहीं बचता, नहीं रहता है, क्योंकि ये क्लाइमेट के ऊपर और मिट्टी के ऊपर डिपेंड करता है। इसको ज़्यादा मिट्टी पसंद नहीं है। आप सबसे अच्छा होगा फ्रेंड, आप इसको रिपोर्टिंग करें तो कोकोपीट पर करें। कोकोपीट और सिंक का चूर जो होता है इसमें आप उसको रिपोर्टिंग कर दे, और जब नया पॉट में आप लगाएंगे तब इसका जो ऊपर का हिस्सा होगा थोड़ा कोकोपीट से ऊपर रखें, ऊपर थोड़ा ऊपर करके रखें, अच्छा होगा फ्रेंड। अगर वो आपको पैकेट में मिलता है तो पैकेट को आप थोड़ा सा ब्लेड से काट दीजिए साइड को, देखना कि इसका रूट ना कट जाए। और कुछ नहीं, पैकेट को आपको खोलना भी नहीं है, आप उसे पॉट में डाल दीजिए, नया पॉट में, कोकोपीट के ऊपर, और कोकोपीट के साथ इसमें थोड़ा सिंगचूर डालना है, ठीक है, और कुछ नहीं फ्रेंड। और इसे ज़्यादा पानी भी पसंद नहीं है, आप इसको ज़्यादा पानी में मत तो थोड़ा थोड़ा इसका जो गीला करके रखो फ्रेंड, ये ज़रूर खिलेगा बहुत अच्छे से। हर कोई कुछ आपको बोलेगा ये दो वो दो, पर मुझे, मैं आपको बोल रहा हूँ इसको आप सिंगचूर के साथ कोकोपीट में मिला के डाल दीजिए, फिर इसका चेहरा आप देखना कैसा लगता है ये प्लांट। और ये प्लांट आप देख सकते हो फ्रेंड, ये वाला कलर, ये येलो है, पर एक गलती मत करना, ये देखने में तो mandevilla जैसा ही है, मन, पर ये mandevilla नहीं है फ्रेंड, इसका नाम है अलमंडा। ये अलमंडा का क्लीपर वैरायटी जो आता है ये, इसका दाम बहुत कम है। अलामुंडा जो क्लीपर वैरायटीज़ होता है, अलामुंडा का जो प्लांट आते हैं, मेरा दूसरा वीडियो आप देख सकते हैं, इसके पहले जो वीडियो मैंने ऊपर आप आई बटन क्लिक कीजिए और मेरा अलामुंडा का वीडियो भी आप देख सकते हैं, अगर आपको पसंद हो तो। ये चारों प्लांट हम आपको एक साथ कलर दिखाना चाहते हैं। देखिए फ्रेंड, इस, इसका जो प्राइस है आपको पिंक और रेड वाला जो प्लांट है ये आपको दो सौ रुपया में मिल जाएगा। दो सौ इसका प्राइस है दो सौ पर पीस, ठीक है फ्रेंड। और वाइट वाला जो है इसको हंड्रेड रुपया में आपको मिल जाएगा। और एलामुंडा का ये जो क्लिपर वैरायटी है ये आपको सेवेंटी के आसपास मिल जाता है। अपने फ्रेंड, सबसे आपको तो प्लांट जब खरीदेंगे एक बात का ध्यान ज़रूर रखना कि ये प्लांट के ख़रीदने के बाद ही तुरंत रिपोर्टिंग मत कीजिए, इसे कुछ दिन थोड़ी सी छाँव में रख दीजिए, क्योंकि डायरेक्ट सनलाइट इसे पसंद नहीं है, ये थोड़ा शेड जगह में रहना पसंद करता है, ठीक है। तो आप इसे डायरेक्ट सनलाइट में मत दीजिए, ठीक है। और आप इसे ऑब्जर्व कीजिए कि ए, कैसा है, इसका पत्ता झड़ रहा है या नहीं। तो पत्ता अगर थोड़ा झड़ जाए तो आप थोड़ा सैप इसके ऊपर डाल सकते हैं, ठीक है, उससे पत्ता झड़ना शायद बंद हो जाएगा।
ऑनलाइन और मार्केट से आपको मिल जाएगा सैफ जो है। तो फ्रेंड देखिए, आप बोलिए ये चारों कलर, चार पांच जो कलर है हमारे पास, इससे कौन सा कलर आपको ज़्यादा अच्छा लगा? अगर अच्छा लगे तो कमेंट में लिखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड। धन्यवाद।